हेलो विवर्स असलाम लेकूं मैं हूँ आपको होस्ट आपका दोस्त अब्दिल जबार आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चोनल एजे डार्ट आटो मुबाइल तो आज आपके लिए खुबसूरत सी कार स्पोर्ट्स कार की वीडियो लेकर आया हूं जिसमें इंफॉर्म की खुबसूरत येलो कुलर की स्पोर्ट्स कार आई थिंग के पाकिस्तान में तो अवेलिबल नहीं है लेकिन हमने आपके लिए तगवद किया और जूंसाना आपके लिए खुबसूरत सी एक शॉर्ट वीडियो लेकर आए हैं जो के बहुत इंफॉर्मिटिव और सर्प्र प्राइजिंग होगी तो चलिए चलते हैं गाड़ी की तरफ तो उसके आम आपको बताते हैं स्पेसिफिकेशन प्राइस प्राइस टूमच कास्टली तो चलिए दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ तो अब हम आगे हैं गाड़ी की तरफ ये बहुत ही खुबसूरत यालो दुनिया में महंगी तरी इन गाडियों की लिस्ट अगर शाय की जाए तो उसमें आई थिंग के वन टू त्री या टॉप फाइब में लाजमी आती होगी बेसिकली एक स्पोर्ट्स कार है टू पर्संस टू डोर सतती सो निन्नानवे सीसी टूइन टर्बो प्लस 131 अलेक्ट्रिक मोटर के साथ तो अगर हार्स पावर की बात की जाए तो 916 हार्स पावर और 900 न्यूटन मेटर का टॉर्क पैदा करती है और अगर टॉप स्पीड की बात की जाए तो बेसिकली एक स्पोर्ट्स कार है फिसस्पीड की बात की जाए तो 350 टॉप स्पीड है और लाइट वेट कार है यह 1490 किज़ी इसका वेट है और यह स्पोर्ट्स कार में जो सबसे एहम और कीमती से बात समझी जाती है वह होती है गाड़ी 1 to 10 स्पीड तो ये मैकलारन इसी हवाले से most famous कार है ये 1 to 10 सिर्फ और सिर्फ 2.8 सेकंड्स में complete करती है और अगर 1 to 200 की बात की जाए तो 0 to 200 ये 6.8 सेकंड्स में complete करती है तो इसलिए ये कीमत के हवाले से बहुत costly और मानी जाती है और बहुत सारे लोग पसंद करते हैं बेसिकली ये योरप और गल्फ वगारा में इसको इस्तमाल किया जाता है पाकिस्तान के रोड पाकिस्तान के एकॉनमी पाकिस्तान के लोग इसको afford नहीं कर सकते हैं बट तू मच कॉस्टली और इसके लिए environment नहीं है जिसकी वज़ा से यहां पर कोई से purchase नहीं करता क्योंकि ये डॉलर्स में 10 से 13 लाक डॉलर्स की है तो क्योंकि जब मिलती योरप में है तो डॉलर्स के हिसाब से बात करेंगे तो ये 10 से 13 लाक डॉलर की है जो के अगर हम उनको multiply करें तो पाकिस्तान में 25 से 30 करोड बनता है डॉलर्स के हिसाब से अगर पाकिस्तान में आएगी तो टेक्सिस कस्टम्स वगारा लगने के बाद ये तो 40 करोड की बनती है तो इसलिए ये बहुत कम पाकिस्तान में देखने को मिलती है तो ये British made McLern P1 sports car बहुत ही एक खुबशूरत डैशिंग फंटेस्टिक येलो एंड ब्लैक कलर में इसका आज हम आपके लिए रिवियू लेकर आए हैं तो ये एक sports car है इसकी speeds के हवाले से तो हर लोग जानते हैं आप लोग जानते होंगे तो माम इवर्स जानते होंगे क्योंकि ये races के लगारा के हवाले से इस्तमाल की जाती है तो आपको जिकर किया था सब्प्राइज का तो सर्प्राइज ये था कि ये एक टौह कार है आपको बताया कि पाकिस्तान में तो इसकी जैनवन विर्याट में अवेलिबल्टी नहीं है इसलिए ये हमने आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के हवाले से दरास से ओनलाइन मंगवाई थी मैंने कहा आपके साथ इसकी इन्फॉर्मेटिव वीडियो शेयर की जाए और आपको कार दिखाई जाए मैकलार्न पी-वन वी-एट अठटिस सो सीसी प्लस टुइन टर्बो चार्ज वन की टॉय होते हैं वैसी नहीं है ये जैन्वन शेप में मैटल की बनी हुई गाड़ी है जो नॉर्मल रेट में गाड़ी होती है वो 30 से 40 ग्राम की होती है ये 110 यानि 110 ग्राम की टोटल मैटल गाड़ी है जो के बहुत ही ठोस है हर एक इसके कट और पॉइंट्स को मिलकुल प प्रंट देख सकते हैं ये बहुत खुब्सूर्ट डिजाइन में बैक फ्रंट हर एक चीज़ को प्रॉपर जिस तरह जैन्वन गाड़ी के कट्स हैं उसी तरह उन्होंने इस कट्स को मेंटेन किया थाकि देखने में गाड़ी बिलकुल रेर वीस लगे वजन के हवाले से मै ब्राबर आए ये मैंने बताया मेटल यूज किया गया टोटल मेले मेटलिस टिक गाड़ी है तो मैं उमीद करता हूं आपको वीडियो पसंद ऑगी क्योंकि मैंने पहले ही कहा था कि वीडियो इंट्रस्टिंग और सर्प्राइजिंग होगी इंफर्वीटिव तो है क्योंक और जोनसाना जबरदस कंडिशन की है ऐसे बिल्कुल रॉफ टॉय नहीं है तो ये थी गाड़ी मैकलर्न पी वन ब्रिटिश मेड इन्शाला बहुत सी ऐसी इंटरस्टिंग सर्प्राइजिंग और मालूमाती वीडियो लेकर आते रहेंगे अपने और अपने गिर्दोनवा का ख्याल रखिये स्टे ट्यून अलाहाफिस पाकिस्तान जिन्दावाद